Hello guys, welcome back to my channel Pummy Beauty World. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं hand waxing with armpit waxing से रिलेटेड वीडियो। फुल डिटेल में बताया जाएगा कि hand waxing किस तरीके से करनी है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, किस तरीके से आपने waxing स्ट्रिप लगानी है, कैसे waxing स्ट्रिप को पुल करना है। और मेरे क्लाइंट की एज है ट्वेंटी ईयर्स और ग्रोथ है यह इनकी टू मंथ की, क्योंकि इनको इतनी ही ग्रोथ आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं waxing का प्रोसीजर। waxing स्टार्ट करने से पहले गाइज़, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो आपको मेरे चैनल पर armpit waxing से रिलेटेड, armpit shaving से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी। मैंने एक प्लेलिस्ट भी बना रखी है, तो प्लीज़ ज़रूर चेक कीजिएगा। और मैंने अदर waxing से रिलेटेड भी काफ़ी सारी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, जैसे full hand waxing, full leg waxing, tummy की waxing, कमर की waxing, फुल फेस waxing. तो प्लीज़ एक बार ज़रूर विजिट करना चैनल पर, काफ़ी यूज़फुल होने वाली है मैं वीडियो आपके लिए। और गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो यूज़फुल लगती हैं, इंटरेस्टिंग लगती हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब भी कर लें और एक छोटा सा बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thanks for watching my dear friends. Wax से स्किन के अनवांटेड हेयर को रिमूव करना waxing कहलाता है। हमारी स्किन पर जो भी अनवांटेड हेयर्स होते हैं जिन्हें हम रिमूव करना चाहते हैं तो waxing के द्वारा रिमूव किया जा सकता है। ज़रूरी नहीं कि हमारी स्किन पर अनवांटेड हेयर्स हैं तभी हम waxing करवाएं, क्योंकि जब हम स्किन में waxing करवाते हैं तो काफ़ी सारे बेनिफिट होते हैं। नंबर एक, पहली बात तो इससे हेयर रिमूव हो जाते हैं। दूसरा, स्किन में जितनी भी टैनिंग है वह रिमूव हो जाती है। अगर आपकी स्किन में डेड सेल्स हैं उन्हें आप रिमूव करना चाहते हैं, आपकी स्किन में एक शाइन चाहते हैं, तब भी आप waxing के साइड जाएं, काफ़ी सारे बेनिफिट होते हैं इसके। और waxing का फुल प्रोसीजर आपको दिखाया जाएगा, किन किन बातों का ध्यान रखना है, कैसे करनी है, तो बने रहें वीडियो पर। आजकल टीनेज गर्ल्स भी waxing करवाती हैं क्योंकि हेयर गेन होता है तो waxing करवाना कंपलसरी हो जाता है। पहले तो क्या था कि waxing कोई कोई करवाता था, प्री ब्राइड ने wax करवाना है या फिर काफ़ी जिनकी हैवी ग्रोथ है तभी wax करवाते थे, पर आजकल ऐसा नहीं है, नेचुरली सभी wax करवाते हैं। wax हमने यूज़ की है milky wax, जो कि काफ़ी अच्छी wax है। और waxing का प्रोसीजर स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमने टेलकम पाउडर लगाया है। टेलकम पाउडर को लगाने से हमारी स्किन का मॉइस्चर लेवल काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाता है। आपने अच्छे तरीके से टेलकम पाउडर लगा देना है उसके बाद हम wax की एप्लीकेशन करने जा रहे हैं। जब भी आप wax की एप्लीकेशन करें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि wax का जो टेम्परेचर है नॉर्मल होना चाहिए, ना ही wax ज़रूरत से ज़्यादा गर्म होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा ठंडी। और आपने wax लगानी है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप waxing स्ट्रिप लगाएं, अच्छे तरीके से waxing स्ट्रिप लगानी है, रब करें और स्किन को होल्ड करते हुए अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर दें। इससे ईजिली सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो जाते हैं। waxing का मेन तरीका यही है कि आपने wax जो लगानी है हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से ही लगा लगानी है। गाइस, जब भी आप wax लगाते हैं आपने बीच में कोई भी पार्ट नहीं छोड़ना। जैसे ऊपर के एरिया में wax लगा रहे हैं तो पहले ऊपर के एरिया को बहुत अच्छे तरीके से कवर करें, फिर आप नीचे की साइड wax लगाएं। ऐसा नहीं कि आपने ऊपर के पार्ट में प्रॉपर wax की नहीं और नीचे waxing स्टार्ट कर दी, तो इससे wax बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग पाती। तो आप इस बात का ध्यान दें कि पहले ऊपर का एरिया कवर करें। अब जो हमारा शोल्डर के नीचे का एरिया है जहाँ पर हम wax लगा रहे हैं, वहाँ पर हमारी जो स्किन होती है काफ़ी सॉफ्ट होती है। तो आपने क्लाइंट को इस तरीके से हैंड्स फोल्ड करने के लिए बोलना है और अच्छे तरीके से स्किन को होल्ड करते हुए wax की एप्लीकेशन करनी है और अपोजिट डायरेक्शन में फिर से waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। इस तरीके से जब आप waxing करेंगे तो ईजिली wax हो जाएगी और सारे के सारे हेयर्स भी रिमूव हो जाएंगे। और जहाँ वहाँ आपको लगता है कि wax रह गई है तो साथ के साथ उस एरिए को कवर करते हुए चले ताकि क्लाइंट बाद में कंप्लेन ना करें। क्योंकि मेरी जो क्लाइंट है इन्होंने स्लीवलेस ड्रेस वियर करनी थी, इसलिए उन्होंने शोल्डर के पास अच्छे तरीके से wax करवाई है। गाइस, जब भी आप wax लगाते हो तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपकी स्किन पूरी तरीके से ड्राई होनी चाहिए, क्योंकि ड्राई स्किन में wax की एप्लीकेशन बहुत अच्छी होती है और ईज़िली सारे हेयर्स निकल जाते हैं। अगर आपको लगता है कि पाउडर वहाँ से हट चुका है तो वहाँ पर आप पाउडर की री एप्लीकेशन करें, फिर wax की एप्लीकेशन करें, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। और फिर से आपने waxing स्ट्रिप लगानी है, अच्छे तरीके से रब करना है और अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर देना है। आपने क्लाइंट को भी पूछते रहना है कि कहीं उन्हें wax ज़्यादा गर्म तो नहीं लग रही, ज़्यादा पेन तो नहीं हो रहा, क्योंकि इससे आपको पता भी चलता रहेगा कि आपका काम कैसा है। जब कोहनी के नीचे के एरिए में आते हो तो वहाँ पर हमारे के हेयर की डायरेक्शन होती है जो थोड़ी तिरछी होती है, तो तिरछेपन में ही हमने wax की एप्लीकेशन की है और उसी तरीके से waxing स्ट्रिप लगाकर अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है। देखिए ईजिली इनके सारे के सारे हेयर्स रिमूव होते जा रहे हैं। गाइज, अगर आप डायरेक्शन के हिसाब से वर्क करते हैं तो कभी भी हेयर्स नहीं छूट छूटते, ईजिली सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो जाते हैं। और अगर आप बिना डायरेक्शन जाने wax की एप्लीकेशन करते हैं और हेयर रिमूव करते हैं तो ऐसे में हेयर तो रिमूव हो जाते हैं पर जड़ से रिमूव नहीं होते और वह बीच में ही टूट जाते हैं। और बाद में आप कितनी भी wax की रीएप्लीकेशन कर कर लो पर वह हेयर्स जड़ से रिमूव नहीं हो पाते।
क्योंकि जो wax हम यूज़ कर रहे हैं milky wax है और ऐसे में अगर आप rica wax यूज़ करें तो आपके हेयर्स जड़ से रिमूव हो जाएंगे अगर आप डायरेक्शन के हिसाब से वर्क ना भी करें। अगर आप सिंपल wax यूज़ कर रहे हैं तो आपको प्रॉपर डायरेक्शन की नॉलेज होनी चाहिए। जब भी आप कोहनी पर wax करते हैं तो आप इस बात का ध्यान दें कि कोहनी के एरिए को दो बार कवर करें, क्योंकि हमारा कोहनी का एरिया और हैंड्स का एरिया पे काफ़ी ज़्यादा टैनिंग हो जाती है। तो ऐसे में क्या होता है, फर्स्ट टाइम तो हमारे हेयर रिमूव होते हैं, जब हम सेकंड टाइम दोबारा wax की रीएप्लीकेशन कर देंगे तो उससे हमारी कोहनी की जितनी भी टैनिंग है बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाएगी, कालापन रिमूव हो जाएगा। गाइस, जब आप hand waxing करते हैं तो आपने हैंड्स को ज़रूर कवर करना है, क्योंकि जब हमारे हैंड्स अच्छे तरीके से क्लीन होंगे तो प्रॉपर waxing की अच्छी लुक आएगी। क्योंकि अगर हैंड्स पर हेयर हैं तब भी waxing करें, अगर नहीं है तब भी waxing ज़रूर करें, क्योंकि स्किन पर हमारी टैनिंग तो हो ही जाती है। तो टैनिंग को रिमूव करने के पर्पज़ से ही आप hand waxing कर दें, इससे प्रॉपर इवन लुक भी आता है स्किन का, ऐसा नहीं लगता कि कहीं स्किन साफ़ हो गई है और कहीं से रह गई है। तो आपने हैंड्स को ज़रूर कवर करना है, अच्छे तरीके से wax लगाएं और अच्छे तरीके से waxing स्ट्रिप को पुल कर दें। आपने इस बात का ध्यान देना है, अगर किसी के हाथ ज़्यादा ठंडे हैं तो wax को फिर से गर्म कर लें, क्योंकि ज़्यादा ठंडे होने की वजह से कई बार हमारी waxing स्ट्रिप बीच में ही अटक जाती है। तो आप इस बात का ध्यान दें कि आपने wax को बीच-बीच में गर्म करते रहना है ताकि ईज़िली सारी की सारी wax हो जाए। तो प्रॉपर तरीके से इनकी hand waxing का प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है और उसके बाद आपने किसी वेट टिश्यू पेपर से बहुत अच्छे तरीके से स्किन में स्किन को क्लीन कर देना है, क्योंकि जितनी भी एक्स्ट्रा wax स्किन में लगी रह गई है उसे रिमूव करने के लिए आपने वेट टिश्यू पेपर लेना है। उसके बाद हमने यूज़ किया है एलोवेरा जेल, क्योंकि मेरी क्लाइंट की स्किन सेंसिटिव है और एलोवेरा जेल लगाकर आपने स्किन में अच्छे तरीके से मसाज दे देनी है ताकि किसी भी तरीके का इन्फेक्शन या फिर दाने, ईचिंग वगैरह क्लाइंट को ना हो। और काफ़ी अच्छे से मसाज दी है एलोवेरा जेल की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब armpit waxing का प्रोसीजर। hand waxing का प्रोसीजर कंप्लीट हो चुका है। सबसे पहले हमने इनकी स्किन में टेलकम पाउडर लगाया है, क्योंकि इनको काफ़ी स्वेटिंग आती है। टेलकम पाउडर लगाने से स्किन का मॉइस्चर लेवल काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाता है। और इन्होंने बीच में रेज़र यूज़ कर लिया था, इनके जो हेयर्स हैं अब थोड़े से हार्ड हो चुके हैं, इसलिए थोड़ी waxing करवाने में इनको पेन भी हो रहा था, क्योंकि जब भी आप रेज़र यूज़ करेंगे तो आपके हेयर्स हार्ड हो जाएंगे। wax की एप्लीकेशन की है हमने हेयर की डायरेक्शन के हिसाब से, हाफ में wax लगाई है, क्योंकि मेरे क्लाइंट ने बोला था कि मुझे पेन ज़्यादा होगा, इसलिए हमने एकदम सारे में wax नहीं लगाई, जबकि सारे के सारे हेयर की डायरेक्शन सेम थी, पर इनको पेन ज़्यादा ना हो तो इसलिए हमने टू पार्ट में wax को डिवाइड कर लिया है। अब हम जो एक्स्ट्रा हेयर्स रह गए हैं बचे हुए वहाँ पर wax की रीएप्लीकेशन करेंगे। बाकी जो एरिया में जहाँ wax हो गई है वहाँ पर भी wax लगा दी है ताकि स्किन की टैनिंग काफ़ी अच्छे तरीके से रिमूव हो जाए। फिर से waxing स्ट्रिप लगाई है और अपोजिट डायरेक्शन में waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है। देखिए कितने ईजिली इनके सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो गए हैं।
एक दो हेयर्स रह गए थे और इन्होंने बोला था कि मेरी स्किन में टैनिंग भी हो रखी है, तो इनके एक दो हेयर्स को रिमूव करने के लिए और टैनिंग को रिमूव करने के लिए हमने सारे में wax की रीएप्लीकेशन कर दी है, क्योंकि wax हमने यूज़ की है milky wax और जब हम milky wax का यूज़ करते हैं तो इस wax का री यूज़ करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती और इससे स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाती है, काफ़ी सॉफ्ट एंड स्मूथ हो जाती है। इसका यूज़ करने से स्किन काफ़ी अच्छा रिजल्ट है इस wax का। और अच्छे तरीके से waxing स्ट्रिप लगाकर फिर से waxing स्ट्रिप को पुल कर दिया है ताकि स्किन की टैनिंग बहुत अच्छे तरीके से रिमूव हो जाए। अगर आपको लगता है कि किसी की ओवर सेंसिटिव स्किन है तो बार बार wax की रीएप्लीकेशन ना करें, पर मेरे क्लाइंट के साथ कुछ ऐसा इशू नहीं था। काफ़ी इजी तरीके से इनके सारे के सारे हेयर्स रिमूव हो गए थे। अंडर आर्म waxing करने के बाद हमने यूज़ किया है एक वेट टिश्यू पेपर ताकि जितनी भी स्किन में एक्स्ट्रा waxing लगी हुई है वह रिमूव हो जाए। काफ़ी अच्छे तरीके से आपने स्किन को क्लीन करना है। उसके बाद यूज़ किया है आफ्टर waxing जेल। गाइज अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.